असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हूँ शाहरुख दोस्तों कल शाओमी के चाइना वाली वेबसाइट पे एक पिक्चर दिखाए गई और वह पिक्चर देखकर के बरे बरे बलॉगर्स बरे बरे यूटुबर्स कहने लगे कि लगता है शाओमी ने अपना लिस्ट को जेनरेट कर दिया है कि कौन-कौन से डिवाइसे में नोगट आएगा कौन-कौन से डिवाइसे में नोगट नहीं आएगा यह पिक्चर आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पूरी की पूरी चाइनीज में है और यहाँ पिक्चर देखते ही इसके कुछ इंगलिस वर्ट को पढ़के, लोगों नी ये सोच लिया कि इन इन डिवाइसेश में नोगट 7.0 आएगा इन इन डिवाइसेश में नोगट का 7.1 आएगा और जो डिवाइसेश नहीं है उनमें नोगट आएगा ही नहीं और ये सब न्यूस जो है एकदम हम फैलने लगे दोस्तों जैसे viral हो जाती है कोई चीज तो फैलने लगती है चाहे वो जूट हो चाहे वो सच हो तो उसी तरह से यह भी निव्ज फैलने लगी और फैलते फैलते लोगों तक पहुँची तो हम लोगों को काफी ज़ाधा तकलीफ हुई बहुत सारे लोग सोचने लगे कि लगता है Redmi Note 4 India में जो की Redmi Note 4 India में उसमें नोगट नहीं आएगा जो की Redmi Note 3 India में उसमें नोगट नहीं आएगा और ऐसी ऐसी बाते सोचने लगे दोस्तो अब मैं आपसे बताना चाहूँँगा सबसे पहले चीज़ बोलना चाहूँगा कि ना फैलाओ जब तक कि आप खुद वेरिफाई ना कर लो, यह जो पक्चर चाइनीज में यप पिक्चर अंखिर कहती क्या है, क्या किसी ने इस चाइनीज चीज को translate करके पढ़ने की कोसिस की, कि यह पिक्चर अखिक कहती क्या है, यह पिक्चर क्या कहती, आईये मैं आज आज आप लोग को बताता हूँ, कुछ नहीं करना है, बस screenshot लेकर कि आपको Google Translate में translate करना है, और यह picture यहा कहती है, पहले line में कहती है दोस्तों कि कौन-कौन से devices में Nougat है, यह नहीं कहरी कि आने वाले है, कौन-कौन से device में Nougat support है, यह कहती है तो यहाँ पर list दी हुई है, Mi Max में है Mi 5 में है, Mi 5S में है, Mi 4C में है, Mi 4S में है, Mi Note में Mi Note 2 में है, Mi Mix में है, Redmi Note 4X में है, इन सब devices में China में, सब में Nougat है, उसके बाद second, second वाली column में क्या कहती है, कौन-कौन से devices में Nougat 7.1 है, पहली line थी कि कौन-कौन से devices में Nougat 7.0 है दूसरी line कहती है कि कौन-कौन से devices में Nougat 7.1 है, तो इसमें क्या लिखी हुई है, तो इसमें लिखी हुई है Mi 6 में है, Mi Max 2 में है, Mi 5C में है, Redmi 4X में है, इन सब devices में Nougat का 7.1 supported है, उसके नीचे एक छोटी सी date दी हुई है 3 July, तो लोग सोच लेते हैं कि 3 July तक ही इन सब devices में Nougat आएगा, उसके बाद इसके अलवा किसी भी devices में Nougat नहीं आएगा, नहीं यहां क्या लिखी हुई है, यहां लिखी हुई है कि यहां जो statistics है, चाइनीज में और नीचे बता रही है कि 3 July तक, यानि कि अभी तक 3 July तक, इन इन devices में Nougat support है, यह नहीं कह रही है कि इसके अलवा जो भी devices है उसमें Nougat support है ही नहीं, यह कह रही है कि 3 July तक, अभी तक इन इन devices में Nougat support है यानि कि इन इन devices में Nougat आचुकी है चाहे वो alpha ROM में हो, चाहे वो beta ROM में हो, चाहे वो nightly ROM में हो, चाहे वो experimental ROM में हो, चाहे वो stable ROM में हो, तो इन इन devices में नोगट आ चुकी है, बाकी सब devices में नीचे जो Chinese लिखी हुई है, उसमें ये भी लिखुई है, कि बाकी सब device भी continue करेंगे support करना, बाकी सब device जो Chinese में नीचे लिखी हुई है कि बाकी सर्व डिवाइस भी सपोर्ट करेगा Android को नोगट अपडेट लेकिन यहाँ जो लिस्ट है यह स्टाटिस्तिक है कि 3 जुलाई तर कौन-कौन से डिवाइस में नोगट अपडेट हैं यह चीज लिख हुई है बीना चाइनीज टेक्स टेक्स को ट्रांसलेट किये कोई भी न्यूस को वेरिफाइ किये बीना व Size के वरिफाइ किये लोग लगे English में अपने भार्शन देने अपने YouTube चैनल पे बोलने कि भाई देखो यह तो नहीं आएगा कुछ लोग एकदम रहते हैं attitude में और कहते हैं बहुत बड़े यूटूबर बन गए और कहते हैं कि Redmi Note 4 इंडिया में Nogat Update नहीं आएगा Redmi Note 3 में इंडिया में Nogat Update भी नहीं आएगा भाई Xiaomi 13 क्या होगा और इस तरह के सवाल जवाब करने लगते हैं मैं कहना हो चाँगा भाई source तो verify करो जहां से आप news पर रहे हो Mi Forum पे, Mi Community पे वह Mi Forum, वह Mi Community एक ऐसी जगा है जहां पे कोई भी जाके कुछ भी लिख सकता है मैं भी जाके कुछ भी लिख सकता हूँ जूट सही आप भी जाके कुछ भी लिख सकते हो जूट सही जो कहता हो कि redmi note 3 में नोगट नहीं आगा, जो कहता हो कि redmi note 4 में नोगट नहीं आगा, एक भी post कोई मुझे official लोग के तरफ से दिखा दे, फिर मैं मानू, कोई post आपको नहीं मिलेगा, क्यों, क्योंकि सभी, वो me forum है, भाई, वो community है, community और forum पे कोई भी कुछ भी लिख सकता ह तो किसी को news मिली, वो fake news मिली और उसने आकर के लिख दिया, भाई, कोई भी official news नहीं लिखा है, कोई देखो, कोई moderator नहीं लिखा है, किसी moderator नहीं लिखा है, किसी intern moderator नहीं लिखा है, क्यों नहीं लिखा है, कोई super moderator नहीं लिखा है, क्यों नहीं लिखा है, जिसने भी लिखा ह तक ने लिखा होगा beginner export यह सब मी फूरम के सबसे lowest down के हैं या फिर rookie ने लिखा होगा मतलब इस तरह के जो beta user ने लिखा होगा कुछ-कुछ लोगों ने लिखा होगा news दे दिया होगा सुनकर के तो वह मी फूरम मी community के news पे ध्यान ना दे आप official Xiaomi के spokesperson पे ध्यान दे शौमी के official spokesperson क्या कहते हैं Xiaomi के official spokesperson यह कहते है कि कौन-कौन से devices में nougat आएगा आज मैं आपको list दे देता हूँ सबसे पहला list nougat 7.0 के इसमें किसमें आएगा नोगट का nougat के 2 versions है 7.0 और 7.1 तो सबसे पहला list nougat का 7.0 के इसमें किसमें आएगा जल्दी जल्दी बता देता हूँ Mi Max, Mi 5, Mi 5S, Mi 4C, Mi 4S, Mi Note, Mi Note 2, Mi Mix, Redmi Note 4, Redmi Note 4X दोनों ही Snapdragon version वाले, Redmi Note 4 इंडिया वाला, Redmi Note 4X चाइना वाला, दोनों में आएगा अब अगली list nougat update 7.1 किसमें किसमें आएगा नोगट update 7.1 इससे पहले वाली list थी कि nougat update 7.0 किसमें किसमें आएगा अब list nougat update 7.1 किसमें किसमें आएगा Xiaomi का Mi 6, Mi Max 2, Mi 5C और Redmi 4X और Redmi 4 इंडिया वाला Redmi 4X चाइना वाला और Redmi 4 इंडिया वाला नोगट 7.1 आएगा अब अगली list कि कौन-कौन से devices में future में नोगट आ सकते हैं कौन-कौन से devices में future में नोगट आ सकते हैं लेकिन यह list confirm नहीं है जो अभी मैं list बताने वाला हूं यह confirm नहीं है यह बस एक अनुमान है कि इन इन डिवाइसेस में नोगट आ सकते हैं या नहीं भी आ सकते हैं यह Xiaomi को उपर है Redmi 3S, Redmi 3S Prime इन डिवाइसेस में नोगट आ सकते हैं Redmi Note 3 Snapdragon जो इंडिया में इस्तेमाल होता है नोगट आ सकता है Redmi Note 3 Mediatek जो चाइना में इस्तेमाल होता है उसमें भी नोगट आ सकता है Redmi Note 4 Mediatic जो की चाइना में इस्तेमाल होता है उसमें भी नोगट आ सकता है लेकिन Redmi Note 4 India में नोगट अल्रेडी अविलेबल है stable ROM में भी release हो जाएगे कुछ दिन में बाकी कौन-कौन से devices में नोगट नहीं आएंगे जो काफी हद तक confirm है अब मैं list देता हूँ कौन-कौन से devices में नोगट नहीं आएंगे जो काफी हद तक confirm है लेकिन काफी हद तक ही confirm है इसका मतलब ये ना सोचे कि एकदम नहीं आएंगे हो सकता है Xiaomi का दिमाग बदल जाए तो यह list है जिसमें नोगट नहीं आएंगे Redmi 1S, Redmi 2, Redmi 2 Prime Redmi Note सबसे पुराना वाला Redmi Note 4G सबसे पुराने वाला Redmi Note Prime सबसे पुराना वाला Redmi 4A अब जहां पर Redmi 4A का बात है इसमें भी confirm नहीं हो इसमें भी आ सकता है नहीं भी आ सकता है लेकिन अभी तक जहां तक confirm है कि नोगट नहीं आएगा MI3, MI4, MI4I इन सब डिवाइसे में नोगट नहीं आएगा बस यही सब डिवाइसे है जिसमें नोगट नहीं आएगा लेकिन जो list जो चाइना में list दी हुई कॉन से डिवाइसे में नोगट आ चुके है और उसके बाद भी आगे list में लिखा हुआ है कि भाई continue करेंगे और भी devices continue करेंगे और भी devices को नोगट मिल सकता है बस आप हमारे साथ जुरे रहे सब कुछ लिखा हुआ है लेकिन लोग verify नहीं करते बस picture देख लिया और नुमान लगा लिया और कह दिया बोल दिया बख दिया views मिल गए और लोग तो हम लोग परिशान हो गए मेरे पास सवाल आने लगए भाई देखो Redmi Note 4 में नोगट नहीं आएगा मैं का तो भाई लिख लो एक महीने के अंदर आपको नोगट मिलने वाला है एक महीने के अंदर आपको नोगट मिलने वाला ये आप लिख लो ये मैं कह रहा हूँ एक महीने के अंदर आपको नोगट मिलने वाला है जो भी Redmi Note 4 पे, मैं Redmi Note 4 पे Beta ROM इस्तेमाल करता हूँ, जो भी Beta ROM पे है, सब को Nougat मिल चुकी है आज नहीं, चार महीने पहले ही मिल चुकी है, मैं चार महीना से Redmi Note 4 पे Nougat updated इस्तेमाल कर रहा हूँ कैसे कह देते हैं, लोग कोई Nougat अपडेट नहीं मिलेगा मैं कहना चाहता हूँ, Xiaomi का mood बना तो सब में दे देगा MIUI 9 मैंने भी वीडियो बनाई थी कि Redmi 1S और Redmi 2 में MIUI 9 नहीं आएगा लेकिन उस वीडियो में मैंने कहा था कि यह मेरी अनुमान है यह मेरी अनुमान है कि Redmi 1S में Nougat और Redmi 1S में MIUI 9 नहीं आएगा यह मैंने नहीं कहा था कि Xiaomi का है तो जो आपकी अनुमान है उसे भाई कहो न कि यह मेरी अनुमान है क्यों कहते हूँ कि Official News है ऐसा मत कहो कि Xiaomi ने Official News दे दिया ऐसा कुछ भी नहीं दिया है मेरी अनुमान है कि MIUI 9 सारे डिवाइसेस में आएगे हो सकता है कि Redmi 1S या Redmi 2 में नहीं आए हो सकता है लेकिन सब में आएंगे उसी तरह से मेरी अनुमान है कि Redmi Note 3 में भी नोगट आएगा लेकिन हो सकता है कि नहीं आए Redmi 3S में भी नोगट आएगा लेकिन हो सकता है कि नहीं यह मेरी अनुमान है हो सकता है लेकिन कम चांस है से नोगट उसमें आने की लेकिन Redmi Note 4 में बिल्कुल आयेगा ये पक्का है ये कनफर्म है तो आप पैनिक ना करें आप इन यूटूबर्स की बात न सुनें वो लोग बीना वेरिफाई की कुछ भी बोल देते हैं मैंने आज आपके पास वेरिफाई करके यहाँ पर ट्रंसलेट के स्क्रिंशोट दिखा करके मैंने आपको वेरिफाई किया है तो अब आप कूल हो जाए और ठेंडे से दिमाग से सांस ले ऐसा कुछ भी नहीं होता और ध्यान रखे मी फोरम मी कम्यूनिटी एक ऐसी कम्यूनिटी एक ऐसी फोरम है जहां पर कोई भी जाके कुछ भी लेख सकता है तो आप कोई भी निउस पर कि आप ओफिशियल नाम आ लेजे आप देखिए कि उसे किसने लीख है हुआ हुआ है